वेलकम टू मूवीज ग्लिक जिसका नाम एमबर है उसके पास बहुत पैसा है इसलिए वो छुटे मोटे लोगों को ज़्यादा भाव नहीं दीती है और इसलिए ज़्यादातर लोग उससे लड़ाई मानते हैं एक दिन एमबर और उसके साथी लोग प्राइविट जेट से एक बीच पर जाते हैं उसी रास्ते में एमबर को एक नौकर दिया जाता है जिसका नाम माइक होता है जिसकी ड्यूटी है एमबर का खयाल रखना लेकिन एमबर अपने करोड़ पती अंदाज से अपने नौकर माइक को परिशान कर देती है अब एक दिन वो समवत्र में घूने के लिए ट्रिप पर जाते हैं एमबर भूलती है कि उसे जाकर समवत्र की बीचो बीच मचलियां पकड़नी है ये कम दिमाग वाली औरत अपने इसाब से सभी काम करती थी लेकिन यहीं पर माइक उसे बताता है कि ये मौसम ठीक नहीं है अगर हम मचलियां पकड़ने गए तो रास्ते में फसी रह जाएंगे लेकिन एमबर जो है वो बहुत ही जादा जिद कर जाती है इसलिए माइक को एक बोट का इंतजाम करना पड़ता है फिसिंग करने के लिए वो दोनों समुद्र के बीचों बीच उस बोट को लेकर जाते हैं जहां पर उन्हें मचलियां मिलने वाली है पर लेकिन ये दोनों अभी ये नहीं जानते हैं कि इनके जीवन में कितना बड़ा खत्रा आने वाला है अब वो एक जगह पर आ जाते हैं जहां पर उन्हें मचलियां मिलने की संबावना होती है पर लेकिन ये करोड़ पती औरत मचलियां पकड़ने की जगह बोलती है कि मुझे और आगे लेकर जाओ समद्र में उसका नोकर मायक तो जानता है कि ये औरत सटके हुए दिमाग की है इसलिए वो भी बिना कुछ कहे चल देता है लेकिन रास्ते में ही बोट का फ्यूल खत्म हो जाता है और बोट बंद हो जाती है ये देखकर वो करोड़ पती औरत अपना छिपकली सा मूँ बनाती है और बोलती है कि तुमने फ्यूल भी चेक नहीं किया ऐसे ही भगी चले आए तो यहाँ पर मायक भी अपने मजे लेता है वो बोलता है कि इसमें मेरी गलती नहीं है तुमारी गलती है मैंने बोलाता है मत आओ यहाँ पर पर तुम्हें तो समद्र की बीचो बीच जाकर फिसिंग करनी है मायक बताता है कि अब हमें यहां से निगलने का कोई चारा नहीं है जब तक कोई हमें दूसरा सिप नहीं दिख जाता और इस बोट में पैडल भी नहीं है जो इसमें पैडल चलाकर हम आगे बढ़ जाएं वो ऐसा बूलकर उस करोड़ पती औरत ही टांग खीचता है वैसे तुम्हें यह तो पता होगा कि लड़की हमेशा कूल रहते हैं इसलिए वो पानी में खूब डूबगी लगाता है और नहाता है ऐसा करते देख वो खरोड़ पती औरत एमबर को बहुत गुसा आता है लेकिन अब वो दोनों ऐसे ही इस बोट पर कैद हो चुके हैं ना ही उनके पास कुछ खाने को है और ना ही बाहर जाने को धीरे धीरे कई दिन वीत जाते हैं एक बार एमबर बोट में कुछ ढूड़ती है तो उसे एक गन मिल जाती है वो उसे फ्लियर गन समझती है लेकिन माइक उसे बोलता है कि वो फ्लियर गन नहीं जान से मारने वाली बंदुख है इसी बीच उन दोनों में लड़ाई होने लगती है और गन से गोली चल जाती है और वो बोट को ही लगती है जिससे दीरे दीरे बोट की हवा भी निकलना शुरू हो जाती है अब माइक सोचता है कि इस करोड़ पती वरत ने समझतर में तो फसवाई दिया अब ये पूरे मरवाने की ब्लानिंग कर रही है और उसी रात को तूफान आता है बड़ी मुस्किलों का सामना करके वो एक रात बिता लेते हैं और सुबह देखते हैं उनको एक आईलेंड दिखाई दिता है और अब वो दोनों उस आईलेंड पर जाना चाहते हैं इसलिए वो कच्छुए की तरह हंत पर चलाने लग जाते हैं जिससे बोट धीरे धीरे आगे बढ़ती है और आईलेंड पर पहुंच जाती है लेकिन वो करोड़बती और समझते हैं कि अब तो उसकी जिन्दिगी बच गई पर अभी उसे पता कहा है अभी तो एडवेंचर सुरू हुआ है वो दोनों अपने अलग-अलग रास्ते पर निकल जाते हैं वो करोड़बती औरत तो सूचते हैं कि सायद इस आईलेंड पर कोई होगा इसलिए वो पूरी आलेंड पर उसे डोड़ने के लिए गुंटी रहती है लेकिन माइक को पता है यहाँ पर कोई नहीं होगा इसलिए वो किसी को डोड़ दे की वज़या अपने लिए खाना डोड़ता है खाना तो मिलता नहीं उसे लेकिन एक जौपड़ी मिल जाती है और उस जौपड़ी को देखकर वो बहुत खुस होता है उसके सोने और रहने का जुगार हो चुका है वो जौपड़ी साहथ उस इंसान ने बनाई होगी जो यहां पर पहली कभी फसा होगा अब माईक बस सोचता है कि रहने का इंतजाम तो हो गया अब बस खाना डूड़ना है पैसे लड़के तो होते ही दिमाग वाले है इसलिए वो लकड़ी से एक पेना हत्यार बनाता है जिससे वो मचलियां पकड़ सके और वो बड़ी ही चालाकी से अपने लिए मचली पकड़ लेता है और उसे अपने जोपड़ी के पास लाकर आग जलाता है और उसे पका कर खाता है लेकिन तभी आदे दिमाग वाली औरत याने एंबर वो वहां पर आ जाती है और देखते हैं कि उसने तो अपने रहने के लिए भी जुगाड़ दर लिया है और खाने का भी ऐसा देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है क्योंकि उसने पूरी आइलेंड का चक्कर लगा लिया था उसे कोई भी वहाँ पर नहीं मिला उसने पूरी जिन्देगी पैसों में बिताई है और एसो आराम की जिन्दीगी जी है इसलिए उसे पता भी नहीं है कि कैसे अपने लिए खाना डूड़ना है और कैसे सर्वाइव करना है लेकिन जब वो माइक को मचली खाता हुआ देखती है तो उसके मूबे भी पानी आने लगता है और उसे भी खाने का मन करता है इसलिए वो माइक से जाकर रिक्वेस्ट करती है खाने के लिए पर लेकिन मायक उसे मचली देने से मना कर देता है क्योंकि उसी औरत ने उसे परिसान किया था इसलिए वो भी बदला लेता है अपना थपड मारने के बाद मायक उसे बूलता है कि यहाँ पर मैं तमारा बॉस हूँ और तुम्हें मुझे मालिक कह के बुलाना पड़ेगा और तुम्हें मेरी कपड़े भी दोने पड़ेंगे जब तुम्हें खाना मेलेगा ऐसा बूल कर वो अपना पूरा बदला लेना चाहता था लेकिन अब एमबर के पास ऐसा करने के सबाग कोई उपाय नहीं है इसलिए वो हां कर देती है और उसके कपड़े भी दोती है और उसे बॉस भी बोलती है देखरे हो क्या दिमाग चला रहा है ये लॉंडा और ऐसे ही कई दिन बीच जाते हैं पर ना तो मायक उसे खाने के लिए ठीक से देता है और ना ही उसे अपरी जौपड़ी में अंदर सोने देता है वो बोलता है अगर उसे जौपड़ी में सोना है तो उसके साथ सोना पड़ेगा ऐसा करने से एमबर मना कर देती है मायक उसे अपने पूरा बदरा लेता है जितना भी उसने उसे परिसान किया था पर उन दोनों के सिवा उस आईलेंड पर कोईय नहीं है इसलिए उन दोनों को आपस में बातें करनी ही पड़ती थी इसलिए वो दीरे दीरे एक दूसरे को थोड़ा समझने लगे थे एक दिन माइक और वो दोनों मचले खारे होते हैं तो माईक उसे बताता है कि वह उसे प्यार करने लगा है इसलिए वह उसके साथ कुछ ऐसा बेहवियर करना था जिससे ये रियलाइज हो सके जादा एटिटूड करना भी सही नहीं होता है एमबर को अपनी गलती का एहसास होता है और वो माईक को जाके सौरी बोलती है उसके बाद वो दौनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं और असी खुसी अपने जिंदेगी बिताना शुरू करते हैं वहीं पर वो अपने कामों को आदा आदा बांट लेते हैं और एक दूसरे की मदद से करते हैं और Ember को रियलाइज होता है कि पैसा ही सब कुछ नहीं होता है पैसा क्योंकि गमंडी बना देता है अब माइक ने उसमें थोड़ी बेखल औरत में अकल डाल दी है एक दिन वहीं पर वो समुद्र के किनारे लकडियां एकटा कर रही थी तो उसे समुद्र में एक जाज दिखा प्रेया ना और वो यहीं पर रहने का फैसला कर चुकी है लेकिन माइक आता है और वह जाज को आवास देता है पर Immber आव उसे भी आवाज देने से मना करती है और पूलते है कि हमें उस दुनिया में बापस नहीं जाना वो पूलती है कि अगर हम बापस उस दुनिया में के पूट पर छोड़ देते हैं वहाँ पर उस एमबर का पती आता है उन दोनों को लेने के लिए क्योंकि माइक ने उसकी पदने की जान बचाई है अब माइक वहाँ से चला जाता है लेकिन उसके पीछे पीछे एक आदमी आता है जो हाँतमा एक बैग लिए था जिसमें पैसे बरे हुए थे जो एमबर की जान बचाने के लिए उसके पती ने उसके नाम की तोर पर विचवाई थे पर लेकिन माइक वह पैसे लेने से इंकार कर देता है और उस आदमी को भगा देता है पर जाते वक्त वो आदमी उस बैग को वहीं पर छोड़ जाता है माइक उन पैसों को आखर में ले लेता है और उनी पैसों से एक रिंग लेता है और वो एमबर को फोन करता है और बूलता है कि उसे उसकी याद आती है वो दोनों डिसाइड करते हैं कि अब वो इस जगे को छोड़ कर लंडन चले जाएंगे माइक एक चिट्टी लिखता है जिसमें एमबर के लिए एक एडरस होता है जहां पर उसे आना है और वो उस चिट्टी को उस होटल रूम में दे देता है जहां पर एमबर रहती है पर लेकिन इसी लेटर को एमबर का पती देख लेता है और वो समझ जाता है कि आखिर इतने दिन इन दोनों नाई बीच पर क्या किया है यानि कि आइलेंड पर एमबर को माइक के उस लेटर का इंतजार होता है पर लेकिन उसका पती उसे नुई यॉर्क ले जाना चाता है नुई यॉर्क जाने से पहले एमबर को एक चिट्टी मिलती है जिसमें लिखा होता है कि आइलेंड पर जो कुछ हुआ वो सिर्फ एक टाइम पास था और एक नाटक था मैं तुमसे कोई भी प्यार नहीं करता हूँ एमबर को उसके लेटर का विस्वास हो जाता है और वो लोड़नी लगती है पर दोस्तों वो लेटर माइक ने नहीं एमबर की पती नहीं लिखा था उसी के लिए क्योंकि वो नहीं चाता कि उसकी पतने माइक के साथ जाए अब एमबर और माइक के बीच दोनों में गलत फहमी हो रही है माइक को लगता है कि एमबर उसके लिए आ नहीं रही और Ember को लगता है कि Mike ने उसके लिए जो किया है वो सब नाटक था और बीच में ये पूरे मजे ले रहा है Ember का पती क्योंकि वही है जो बीच में लेटर को एक्सचेंज करके बदल देता है पर लेकिन जब तक Mike को असलियत का पता चलता है जब तक Ember और उसका पती जा चुकी होते है और अब उन दोनों के प्यार की गहानी टूट चुकी है अब वो हेलिकॉप्टर की तरफ उसी रिंग को फैंकता है वो अब अपने आपको करिस्थरी समझ रहा है वो सुचता है कि साधी रिंग उसके पास चली जाए पर दोस्तो ऐसा कुछ नहीं होता वो रिंग जाके पानी में गिर जाती है और वो कबीर सिंग की तरह रूना सुरू हो जाता है इसलिए दोस्तो टाइम का कुछ भी पता नहीं है कि कब हमारे साथ रहने वाले लोगों को कब वो दुस्मन बना दे जैसा किस मूवी में हुगा है और यही पर मूवी का एंड हो जाता है दोस्तो मूवी कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में जरूर बताना और ऐसी एक और मूवी है दच चैस उसके लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे देंगे उसकी भी कहानी ऐसे ही लव के उपर है आपको वो वीडियो भी जाकर जरूर देखनी चाहिए और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इसमें आपका ही फायदा है क्योंकि मैं ऐसे ही धांसू और अमेजिंग वीडियो डालते रहता हूं तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में अब तक के लिए थैंक्यू सू मज फॉर वाचिंग